हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई चैनल, ट्रोनिक्स आटोमिशन हम बात करेंगे एटम बर्क के रहंसा, बील डीसी फैन के बारे में इसकी सबसे खास बात यह है कि 28 वाट पर यह वर्क करता है और यह रिमोट से उपरेटर है, नॉर्मल फैन 75 वाट पर वरक करता है जो कि काफी लू पावर कंजप्शन फैन है, इसमें हमको 3 यर के वारेंटी मिलती है अब बील डीसी फैन क्या होता है, ब्रसलेस डीसी मोटर फैन, नॉर्मल जो इलेट्रिक विकर लाता है उसमें भी बी ऑली सी मोटर यूस होता है इसमें हमें कैपासिटर वाली परफिलम नहीं आती कि कुछ दिन के बाद स्थीन फैन में स्पीड लो हो जाती है पर इसमें capacitor है ही नहीं तो वो problem आएगी नहीं bearing की problem नहीं आएगी क्योंकि bearing के कारण creasing नहीं हो पाता उसमें तो वो noise देते हैं इसमें noise भी नहीं आता और कफी अच्छा है ये fan ये normal person भी इसको install कर सकता है ये कफी lightweight fan है इसका main box है इसमें ये 2 covers है जो mat finishing के साथ है brown में उसके बाद ये rod है उसके बाद ये clips है rubber के clips जो उपर support देते हैं fan को ये remote है इसे speed कम ज़्यादा होती है fan on foot होता है ये main part of the fan है काफी अच्छा है ये fan ये काफी lightweight है इसमें cell भी मिले है हमको दो ये अब देख सकते हैं कितना smooth है इसके blades है जो काफी low maintenance fan है ये हमको amazing से मिला है 3300 का best barrier link नीचे दिया हुआ है अब देख सकते हैं ये main part of the fan है ये देखे कि winding and infrared transmitter receiver रही है वैस मैं LED लगे हुई जिस्ते हम रात को इसको night lamp से use कर सकते हैं ये remote है और sales है इस speed कम ज़्यादा कर सकते हैं ये main blade है अब देख सकते हैं थेंक्यू फर वाचिंग नए वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब और से यार कीजिए अब देख सकते हैं